अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, तमाम देखने वालों को Dairy and Animal life में welcome. आज हम Berson ki kashat के हवाले से बात करेंगे। पार्ट वन इसका पहले हमने डिस्कस किया था, आज हम पार्ट 2 डिस्कस करेंगे। तो इसमें हम तीन मुख्तलिफ़ खेत हैं जो उनके बारे में डिस्कस करेंगे, जिनमें से दो ऐसे खेत हैं जिनको हमने फ़र्स्ट और सेकंड कहा है, जिनमें Berson ki kashat के बावजूद फ़सल अच्छी नहीं हुई, और जो तीसरा है थर्ड पे, उसमें अच्छी हुई है। तो इसकी वजह हम देखेंगे कि क्यों ऐसा हुआ है। जो पहले नंबर पे आपको दिखाया गया है, इसकी जो काश्त है वो सितंबर में हुई थी और वो कामयाब नहीं हुई थी, फिर दोबारा करना पड़ी। इसके बाद जो सेकंड है, ये जो अभी स्क्रीन पे चल रहा है, ये भी सितंबर में हुआ था। फिर इसके बाद थर्ड है जो बहुत अच्छा है, आपको बहुत अच्छा स्क्रीन में नज़र आ रहा है, ये वाला तीन नंबर जिस पे लिखा हुआ है, ये भी सितंबर के एंड में हुआ था, तो ये बेहतर हो गया है। तो अब हम देखेंगे कि कौन सा बेहतर हुआ है और उसकी क्या वजह है और किसकी ना बेहतर होने की वजह क्या है। अभी ये जो आपको थर्ड नज़र आ रहा है स्क्रीन पे, ये सबसे बेहतर है और ये शॉर्ट टाइम में रेडी हुआ है। इसके साथ साथ इसमें मल्टी क्रॉप्स हैं, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है ये सरसों है, इसके साथ साथ इसमें बाकी जई जोदरी भी है, गंदम भी है और साथ Berson है। तो ये अच्छा हुआ है और इसके अच्छा होने में हम आपको बता देते हैं कि क्या वजह है। यहाँ पे हमने पहले गंदम, जई और सरसों को काश्त किया है और उसके तकरीबन दस दिन के बाद फिर हमने इसको पानी लगाया जब ये उग आई है, और पानी लगा के फिर हमने उसमें भिगोया हुआ Berson जो है, जिसको पहले चौबीस घंटे भिगो दिया गया था, वो इसमें उसका छट्टा लगाया है। और छट्टा लगाने के बाद वो एक दो दिन के बाद उसकी जड़ें निकलना शुरू हो गई और फिर हमने इसको जिस वक्त तक उसकी जड़ें नीचे नहीं चली गई, इसको हमने नमी की हालत में रखा है, यानी कि पानी का छिड़काव इस पर किया है। और इतने में फिर अच्छी एक बारिश भी हो गई और बारिश का पानी भी इसमें रहा है, यानी कि इसको दस से पंद्रह दिन पहले जो है वो अच्छी तरह से नमी मिली है, जिसकी वजह से इसकी जड़ें जो हैं वो ज़मीन के अंदर चली गई हैं। तो ये जो है ये बहुत अच्छा हो गया है।
तो जो पहला और दूसरा है, उन दोनों की मुख्तलिफ़ वजूहात हैं जिसकी वजह से वो नहीं हो सका। जो नंबर दो पे आपको दिखाया गया है, उसका जो मसला बना है वो ये था कि इसको जब हमने काश्त किया था तो ये बहुत अच्छी हालत में उग आया था। लेकिन उगने के बाद तकरीबन जब ये बारह से तेरह दिन का था तो उस वक़्त दो ज़बरदस्त बारिशें हुई हैं, एक बारह तेरह दिन और एक पंद्रह सोलह दिन। यानी कि तीन चार दिन के वक्फ़े में बहुत ज़्यादा बारिशें हुई हैं, जिसकी वजह से जो सेकंड नंबर हल है वो ख़त्म हो गया था।